हेलो फ्रेंड तो आपके सामने मस्त इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आ गए हैं और ये क्वेश्चंस ना देखिए बहुत ही आसान है, उसको कॉम्प्लिकेटेड ना करें, ठीक है? देखिए जब बोले ना sum of first three term of an AP is 51 तो सबसे पहले ना मान लें, ठीक है? मैं पेन ले लेता हूँ, ठीक है? ओके तो सबसे पहले क्या मानेंगे कि जो थ्री टर्म है three term of an AP देखिए, एक तो ए होता है, इसके बाद वाला टर्म क्या होता है? ए प्लस d तो इससे पहले वाला क्या होगा? ए माइनस d ठीक है? ये टर्म है, क्लियर? अब यहाँ पर देखिए, वो कहा है कि सम बोला है तो सम का मतलब क्या हुआ? मान लो एस थ्री की बात किया है तो इसका मतलब क्या? Sum of first three term मतलब पहला वाला a minus d plus a फिर ए प्लस d ठीक है? और इसकी वैल्यू कितनी दी है? 51 अब यहाँ पे देखिए, ये प्लस d और ये माइनस d कैंसिल हो गया। यहाँ पे a plus a plus a three a हो गया और यहाँ पे a की वैल्यू आ गई 51 डिवाइडेड बाई थ्री तो a की वैल्यू कितना आ गया? 17 आ गया। ठीक है? और यहाँ पर ध्यान दीजिए, एक में बोला है कि फ़र्स्ट और third टर्म का मल्टीप्लीकेशन तो आपका फ़र्स्ट वाला क्या है? A माइनस d और थर्ड वाला क्या है? A plus d इनका प्रोडक्ट बोला है 240 तो ये क्या हो गया? A square minus d square हो गया 240 और ए की वैल्यू कितनी है? 17 17 स्क्वायर करो। अब यहाँ 17 का स्क्वायर 289 हो जाएगा और ये 240 इधर आएगा तो माइनस टू फोर्टी हो गया और ये प्लस d स्क्वायर इधर आया तो माइनस d स्क्वायर इधर प्लस d स्क्वायर हो गया। अब ये माइनस करेंगे तो 49 आ जाएगा d स्क्वायर। तो ये स्क्वायर किसका होता है? सेवन प्लस माइनस सेवन का square d square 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 cancel तो d की वैल्यू क्या आ गई? प्लस माइनस सेवन। अब इसमें आंसर कौन सा दिया है? प्लस दिया है तो प्लस वाला राइट, माइनस वाला भी दिया रहता तो भी राइट होता, ठीक है? तो इस तरीके से ऐसे क्वेश्चंस को हम इस तरीके से सॉल्व करेंगे, क्लियर ना? ठीक है, ऐसे जब भी क्वेश्चन आए तो इसी तरीके से इसको सॉल्व करना है।